नमस्कार, आज का टॉपिक है how to lose one K G body weight in one day. मैं कोई भी फ्लफ नहीं इसमें घुसेड़ूंगा, सीधा पॉइंट पे आते हैं कि करना क्या है। अगर आपका Body Weight 80 kilo से कम है तो एक किलो, और अगर आपका Body Weight 80 किलो से ज़्यादा है तो डेढ़ किलो खीरा ले आइए। 24 घंटे आपको क्यूकम क्यूकम्बर पे फास्ट करना है, मतलब पूरे दिन में सिर्फ खीरा खाना है और कुछ भी नहीं खाना है। तो अगर आपका Body Weight 80 से कम है तो एक किलो खीरा ले लीजिए, उसको आप तीन पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए, ब्रेकफास्ट के लिए, लंच के लिए और डिनर के लिए। डिनर का टाइम रात को आठ बजे से पहले का होना चाहिए। आप किसी भी टाइम लंच और किसी भी टाइम ब्रेकफास्ट कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल अगर एक किलो खीरे में छः खीरा आता है तो दो खीरा ब्रेकफास्ट, दो खीरा लंच और दो खीरा डिनर, बस, और कुछ नहीं खाना है। आपको प्यास लगे तो पानी पी सकते हैं। आ, इसके आ, मतलब एक किलो खीरा खीरे में बहुत सारा पानी होता है, लेकिन इसके अलावा अगर आपको आ, दो से तीन ग्लास पानी मिल जाए तो उस दिन के लिए काफ़ी है। लेकिन जब जब प्यास लगे और जितनी प्यास हो तब तब आप उतना पानी पी सकते हैं, डिस्पाइट कि आपको उतना सारा वाटर खीरे से मिल रहा है। और अगर आपका Body Weight 80 किलो से ज़्यादा है तो डेढ़ किलो खीरे को आप थ्री पार्ट्स में डिवाइड कर लीजिए और पूरे दिन में तीन टाइम बस खाना है, सिर्फ खीरा खाना है। एक दिन में एक किलो वज़न कम करने के लिए यूट्यूब पे बहुत सारे वीडियोस हैं, गूगल पे बहुत सारे इन्फॉर्मेशन है। मैंने उनको रिसर्च नहीं किया, मैंने एक भी वीडियो नहीं देखा है, लेकिन मेरी समझ से ये सबसे अच्छा तरीका रहेगा। क्यों? क्योंकि अगर हम खीरे के कंटेंट्स को देखें तो खीरे में नाइन्टी फाइव परसेंट लगभग पानी होता है, तो 95 परसेंट तो पूरा पानी हो गया। आप जब खीरा खाते हैं तो आपकी बॉडी कंफ्यूज नहीं होती। बहुत सारे डाइट होते हैं, जैसे आप लिक्विड्स पे रहते हैं तो या तो नारियल पानी पियेंगे या जूस लेंगे या फिर वेजिटेबल जूस पे रहेंगे, तरह तरह के फास्ट्स होते हैं। तो आपकी बॉडी में इतनी इंटेलिजेंस होती है कि वो समझ जाती है कि कुछ गड़बड़ चल रहा है, मतलब आउट ऑफ the track जो ईटिंग हैबिट्स है उस उससे कुछ डिफरेंट चल रहा है, तो आपकी बॉडी फैट को बचा के रखने लगती है, वो फैट लॉस नहीं होने देगी फ्यूचर के लिए, क्योंकि इस इंसान को अभी मिल नहीं रहा है खाना, सब कुछ डिसरप्टिव वे में चल रहा है। अगर आप जूसेस पे रहते हैं तो, तो वो फैट बर्न नहीं होने देता है। लेकिन जब आप खीरा खाते हैं तो खीरे में 95 परसेंट हो गया पा, पानी, बाकी 5 परसेंट में फाइबर कंटेंट, जो फाइबर की क्वालिटी होती है, ऐसा कह लें खीरे की, वो ऐसी होती है कि वो एक तो पे इंटेस्टाइन की क्लेंजिंग करती है बहुत अच्छी तरीके से, और ये जो फाइबर बॉडी में जाता है तो आपकी बॉडी वो कंफ्यूजन में नहीं आती है, उसको लगता है कि इसको जैसा खाना मिलता था वैसा मिल रहा है, तो it allows for weight loss. इस पे मैं ज़्यादा बात नहीं करूँगा, वीडियो को छोटा रखूँगा। आप कहते हैं प्रत्यक्ष को प्रमाण क्या, मैं आई अर्ज यू, मैं अनुशंसा करूँगा कि आप इस चीज़ को ट्राई करिए। अगले एक हफ्ते में अगर आप ट्राई करते हैं तो ज़रूर इस video पे आके वापस कमेंट करिए कि आपका कितना Body Weight Lose हुआ। क्या होता है कि अगर कोई फास्टिंग करता है, फॉर एग्जांपल वीकली फास्ट, तो वीकली फास्ट करने से बॉडी को कुछ तो मिलता नहीं है, न्यूट्रिएंट मिलता नहीं है, तो weight loss होता है। अगर आप वेइंग, वेइंग स्केल पे देखेंगे तो आधा से एक किलो आपका वेट कम होता है, लेकिन फिर वो अगले दिन बढ़ जाता है। इससे बॉडी एडजस्ट हो जाती है। लेकिन जब आप खीरा खाएंगे एक दिन पूरा, जैसा मैंने बताया, तो आधा से एक किलो तब भी Body Weight कम होगा, लेकिन वो बढ़ेगा नहीं। तो अगर इसको आप वीकली करें तो ये आपके weight loss को फॉरवर्ड पुश देगा और ये परमानेंस में weight loss होने देगा। तो इसको ट्राई करिए। बहुत सारे एंटीऑक्सीडेंट्स भी आपको मिलते हैं अगर आप खीरा खाते हैं तो, जैसे कि फ्लेवोनॉइड्स है या फिर बीटा कैरोटीन है, विटामिन सी है, और भी विटामिन्स हैं जैसे विटामिन के आपको मिलता है इसमें। तो इससे क्या होता है, मेटाबॉलिज्म अच्छी होती है और आपको पता है कि एंटीऑक्सीडेंट्स हमारे सेल्स को प्रोटेक्ट करते हैं। और दो किस्म के मरीज़, पेशेंट्स हो सकते हैं जिनको ये मेथड ज़रूर ट्राई करना चाहिए, मैं बोलूँगा। एक है क्रॉनिक कॉन्स्टिपेशन के पेशेंट्स। अगर आपका कॉन्स्टिपेशन क्रॉनिक है तो ज़रूर इसको ट्राई कीजिए, ये इंटेस्टाइन्स को बहुत अच्छी तरह से क्लीन करेगा, वीकली इसको करिए। और दूसरा वो कि ब्रेन फॉग होता है बहुत सारे लोगों को, आजकल बहुत कॉमन हो गया है। आपके घर में मान लीजिए कि जहाँ फ्रिज रखा है वहीं अलमीरा रखा है, तो कभी-कभी आप कपड़े लेने फ्रिज खोल, खोल देते होंगे, ऐसा होता है। या फिर कभी-कभी आप किचन से फ्रिज में, फ्रिज खोल के और फिर सोच रहे हैं कि क्यों आए थे यहाँ, क्या लेने आए थे। तो ये ब्रेन फॉग होता है। इसको थोड़ा सा मैं समझा देता हूँ। हमारे ब्लड में बहुत सारे मेटल्स होते हैं, जैसे पोटाशियम हो गया, कैल्शियम है, आयरन है। जो हम सांस लेते हैं ना, तो ऑक्सीजन जो है ये इन मेटल्स के साथ कंबाइन करके ऑक्साइड्स बनाता है। जैसे आयरन कंबाइन करेगा ऑक्सीजन के साथ तो आयरन ऑक्साइड बनाएगा, F E two O three या F E three O four. तो ये बड़े मॉलिक्यूल्स हो जाते हैं जब ऑक्सीजन के साथ कंबाइन करते हैं। और आपको पता ही है कि आपके पैरों में नसें सबसे मोटी होती हैं और धीरे-धीरे जब ऊपर जाएंगे तो बॉडी में नसें पतली होती जाती हैं। आंखों में बहुत पतली कैपिलरीज होती है और ब्रेन में तो बहुत ही पतली कैपिलरीज होती है। तो ये बड़े वाले मेटल ऑक्साइड्स के molecules, for example iron oxide, जब ये ब्रेन में जाते हैं तो वो पतले फाइन कैपिलरीज में अटक जाते हैं, जिससे ब्रेन फॉग होता है। आप गाड़ी चला रहे हैं, अचानक से कुछ सेकंड के लिए सब कुछ भूल जाते हैं। तो अगर आपके साथ ऐसा होता है तो आपको भी ये मेथड ज़रूर ट्राई करना चाहिए। अगर ज़रूरत पड़ेगी तो आगे इस टॉपिक को एक्सटेंड करेंगे, मैं और भी डिटेल में आपको समझाऊंगा कि इसको परमानेंट weight loss की जर्नी को आ, मतलब एक पुश देने के लिए और इसको कंटिन्यूअस वे में करने के लिए कैसे कर सकते हैं। क्योंकि कई बार लोग मुझे पूछते हैं कि सर दस दिन बाद किसी की शादी है, मुझे पाँच किलो कम करना है, कुछ ऐसा बता दीजिए जिससे जल्दी कम हो जाए, तो मैं ज़रूर बताऊंगा, बशर्ते कि आप इसको ट्राई करें और कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइए कि कितना किलो आपका वज़न कम हुआ। कभी-कभी डेढ़ किलो भी हो जाता है, कभी-कभी आधा किलो भी हो सकता है, for some reasons I tell you, और मोस्टली एक किलो तक वज़न कम होता है। अगर आप इसको गूगल करेंगे, सर्च करेंगे, किसी से पूछेंगे तो आपको बताया जाएगा कि न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी हो जाएगी, नहीं नहीं ऐसा नहीं करना चाहिए। लेकिन मैं कहूँगा कि आप अपने कॉमन सेंस का इस्तेमाल करें। हर रिलीजन में फास्टिंग का महत्व है और वीकली फास्ट को तो बहुत अच्छा माना जाता है। आपके घर में या आप खुद वीकली फास्ट करते होंगे, तो जब हम फास्टिंग करते हैं तो हम तो कोई न्यूट्रिशन लेते नहीं हैं, तो अगर तब न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी नहीं हो सकती है तो अगर आप खीरा खाएंगे जिसमें इतने सारे मिनरल्स भी हैं, फाइबर भी है, तो एक दिन के लिए वीक में न्यूट्रिशनल डेफिशिएंसी नहीं होती, इससे कोई समस्या नहीं आएगी। अगर आप ये पूछना चाहते हैं कि इसको कितने दिन तक लगातार कर सकते हैं, तो मैं बोलूँगा तीन दिन से ज़्यादा नहीं करना चाहिए। और अगर एक दिन से ज़्यादा करते हैं, तीन दिन भी अगर आप करना चाहते हैं, तो ज़रूर इन तीन दिनों में आप दो नारियल पानी ज़रूर पिएं, because you need those added minerals to your system. तो उम्मीद है आज की बात आपको समझ में आई। कमेंट करके ज़रूर बताइएगा कि आपने ट्राई किया या नहीं किया, ट्राई करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते हैं, नहीं करना चाहते हैं तो क्यों नहीं करना चाहते हैं, और अगर ट्राई किया तो क्या रिजल्ट्स मिले, ये कमेंट करके मुझे ज़रूर बताइएगा। तो फिर मिलेंगे, तब तक के लिए स्टे हेल्दी, एंजॉय लाइफ। नमस्कार।